Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो ये चल रहा है मैथ्स का yuvraj batch. जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो yuvraj batch है वो बेसिक क्लासेस के लिए हम यहाँ पे लगाते हैं और बेसिक क्लासेस में आज का जो टॉपिक है हम आपके लिए लेकर के आए हैं LCM AND HCF। Okay, तो हम जानेंगे कि एलसीएम क्या है और hcf क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों एलसीएम के बारे में। ओके दोस्तों, देख समझो एलसीएम कहता क्या है। एलसीएम का फुल मीनिंग क्या लिखा है, L for least, C for common and N for multiple. जी हाँ, एलसीएम का मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल, मतलब कि सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल। अब इसको बहुत अच्छे समझो, मैं बहुत डिटेल में समझाने वाला हूँ। अगर आपको बनता है तो वीडियो फास्ट करके आप लोग पढ़ लो, ठीक ना। लीस्ट कॉमन मल्टीपल का मैं आपसे बोलूँगा क्या होता है। जैसे मैं आपसे बोलूँगा कि दो और तीन के कॉमन मल्टीपल लिखो, तो एक काम करो, मल्टीपल का मतलब सिंपल क्या होता है, मल्टीपल का सिंपल मतलब होता है किसी चीज़ की टेबल। मल्टीपल का मतलब सिंपल होता है किसी चीज़ की टेबल। तो मैं आपसे बोलूं दो और तीन के कॉमन मल्टीपल लिखो, तो मल्टीपल पहले लिखना पड़ेगा, बाद में आप कॉमन मल्टीपल निकाल पाएंगे। तो दो की टेबल लिख डालिए, तो यहाँ मैं टू की टेबल लिखता हूँ, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा टू सिक्स जा टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन एंड टू नाइन जा eighteen and then twenty.
सिक्सटीन eighteen
यहाँ पे लास्ट में आपके पास में कितना आ जाएगा, है ना, ट्वेंटी आ गया। ये देखिए, ये तो आपने टू की टेबल लिख ली। और अब आप यहाँ पर थ्री की टेबल लिखो, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, थ्री नाइन ज़ा थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी, सॉरी थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन एंड थ्री टेन जा थर्टी।
थ्री सेवन जा
अब बच्चों आप इस चीज़ को समझो, मैंने आपसे बोला कि दो और तीन के ये दो का मल्टीपल लिखा हुआ है और ये तीन के मल्टीपल, मल्टीपल मतलब सिंपल टेबल। अब मैं आपसे बोलूँ कि टू एंड थ्री के कॉमन मल्टीपल बताओ, कॉमन मल्टीपल। तो देखो टू एंड थ्री का कॉमन मल्टीपल सबसे पहले देखो टू की टेबल में यहाँ सिक्स आ रहा है और यहाँ भी क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है, मतलब ये दोनों की ही टेबल में आ रहा, मतलब ये क्या है, कॉमन मल्टीपल। ओके यस, अगला देखो मल्टीपल कॉमन कौन सा है, देखो यहाँ पर ट्वेल्व आ रहा है और यहाँ पर भी ट्वेल्व आ रहा है, तो ये भी एक कॉमन मल्टीपल है। ओके, अगला मल्टीपल देखो कौन सा है, यहाँ पर एटीन आ रहा है और यहाँ पर भी क्या आ रहा है, एटीन आ रहा है। ओके, ये भी एक कॉमन मल्टीपल का पेयर बन रहा है। तो आप ये समझ सकते हो कि कॉमन मल्टीपल जो हैं बहुत सारे बन सकते हैं। आगे आप जाते जाओगे तो और भी बनेगा।
वन थर्टी भी आ जाएगा।
देखो यहाँ पे ट्वेंटी टू आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे 24 आएगा। तो ये देखो कॉमन मल्टीपल यहाँ पे 24 24 की जोड़ी होगी। तो मैं आपसे बोलूँगा कि क्या आप सबसे बड़ा कॉमन मल्टीपल बता सकते हो? तो आप कहोगे देखो ये जो टेबल है आपकी वो तो जाती ही जाएगी, कहीं ख़त्म नहीं होने वाली है, और ये वाली टेबल भी जाती ही जाएगी, ये भी कहीं ख़त्म होने वाली नहीं है।
नहीं।
इसलिए हम सबसे बड़ा कॉमन मल्टीपल तो नहीं बता सकते हैं, बट हम सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल बता सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए जितने कॉमन मल्टीपल आपके पास मिले हैं उन सब में सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल कौन सा है, सिक्स। तो यहाँ पर जो है आप बोलेंगे सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल एलसीएम क्या है, सिक्स है। तो इस तरीके से हम निकालते हैं लीस्ट कॉमन मल्टीपल। ओके, अब तो ये मतलब ये क्या हो गई, ये इसका समझने का तरीका हो गया। अब ये मेथड नहीं है। अब मैं आपको बोलूँगा लीस्ट कॉमन मल्टीपल निकालो किसका, टू का, थ्री का और फाइव का। तो वैसे आप चाहो तो अब यहाँ पर आपने टू और थ्री का निकाला था, अब फाइव का निकालना है तो एक नंबर आपको और बढ़ाना पड़ेगा। ये लो जी, किसका, फाइव का। फाइव की टेबल लिखनी पड़ेगी। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा ten, five three ज़ा fifteen and five four ज़ा फोर्टी, सॉरी फाइव फोर ज़ा twenty, okay, and then twenty five, then कितना thirty, then कौन सा thirty five, and then इसके बाद फोर्टी।
Twenty ten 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 fifteen twenty twenty five thirty thirty five forty forty five fifty five
चलिए ठीक है, अब देखते हैं यहाँ तक देखिए, यहाँ तक कोई कॉमन मल्टीपल हमको नहीं मिला है। देन इसके बाद हमको और ज़्यादा आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब हमको पता नहीं कब तक हमको जाना पड़ेगा, चलो कोशिश करते हैं, देख लेते हैं, बट मुश्किल लग रहा है। ओके, मेरे ख्याल से थोड़ा मुश्किल है इसको। तो अब क्या करोगे, क्या आपको एलसीएम निकालना है तो आप सबकी टेबल लिखोगे, फिर देखोगे कौन सबसे छोटा मल्टीपल बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर तो सिक्स आ गया था, है ना। फिर उसके बाद में यहाँ पर दिख नहीं रहा कि कौन सा कॉमन मल्टीपल है। तो आपको कॉमन मल्टीपल निकालने का मैं मेथड बता रहा हूँ कि कॉमन मल्टीपल निकालने का मेथड क्या है, एलसीएम फाइंड करने का मेथड कौन सा है। चलिए, तो थोड़ी सी युवराज कह रहा है कि चलो थोड़ी सी मेहनत कर लेते हैं। अगर आपको एलसीएम को निकालना ही है तो थोड़ा सा आगे मेहनत कर लेता हूं मैं आपको। देखिए ये 22 तक हम आ गए थे, 24 तक आ गए थे। अगर हम आगे चलेंगे तो देखिए 24 के बाद में कितना आएगा, 26 आएगा, 26 के बाद में 28, 28 के बाद में कितना आएगा, 30 आएगा।
twenty six twenty eight
यस, अब ये देखिए यहाँ पर यदि हम कॉमन मल्टीपल की बात करें तो आप पेयर्स देखो, यहाँ पे भी आपको 30 दिख रहा है, यहाँ पे भी 30 दिख रहा है और यहाँ पे भी 30 दिख रहा है। इसका मतलब टू, थ्री एंड फाइव का जो कॉमन मल्टीपल आएगा, जो एलसीएम आएगा, लीस्ट कॉमन मल्टीपल मतलब कि सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल, वो कितना होगा, thirty होगा।
thirty
ओके, ये देखो क्योंकि ये थर्टी की जोड़ी यहाँ पर आपको बनती हुई दिखाई दे रही है। तीनों में जो, जो तीनों में मल्टीपल है उसको हम क्या बोलते हैं, एलसीएम, यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल।
LCM
अब इसको निकालने के मैं आपको मेथड बता देता हूँ। तो बच्चों इसके दो मेथड होते हैं। ओके, एलसीएम का एक होता है बड़ा मेथड, एक होता है शॉर्ट मेथड, एक होती है फैक्टर मेथड। कौन सी मेथड होती है, फैक्टर मेथड। तो इसमें आपको क्या करना पड़ता है, फैक्टराइजेशन करना पड़ता है। तो जैसे हमारे पास नंबर क्या है, टू है और एक थ्री है और एक क्या है, फाइव है। तो बहुत ही सिंपल है, इनका फैक्टराइजेशन कर दो। तो टू से कितने बार जाएगा? वन बार।
One time one time
थ्री से कितने बार जाएगा? वन जाएगा। और फाइव से भी कितने बार जाएगा? वन टाइम, because ये सारे के सारे क्या है? प्राइम है। और प्राइम नंबर का फैक्टराइजेशन एक बार में ही खत्म हो जाता है, हो जाता है ना, क्योंकि प्राइम नंबर में दो लोग ही डिवाइड करते हैं, एक वो खुद वो नंबर और एक वन, है ना।
हाँ।
तो आपने खुद उस नंबर से डिवाइड कर दिया। तो आप क्या लिख सकते हैं? टू को लिखा आपने टू इंटू वन, आपने फाइव को कितना लिखा? आपने फाइव को लिखा फाइव इंटू वन, और आपने थ्री को कितना लिखा? थ्री इंटू वन। अब आपको जो जो नंबर के जोड़े बन रहे हैं, जिनके पेयर्स नहीं बन रहे उनको वन वन टाइम आपको लेना है। तो देखिए यहाँ पे टू भी है, थ्री फाइव भी है, थ्री भी है, तो आंसर इसका एलसीएम कितना हो जाएगा? Two into three into five.
Two one
क्योंकि यहाँ पर देखो किसी के पेयर नहीं बने, तो जिनके पेयर नहीं बने आप उनको वन वन टाइम लिखते जाओ। Answer two into three into five. So answer कितना हो गया इसका?
thirty
आंसर थर्टी हो गया, ये एलसीएम का। एक और तरीका आपको एलसीएम निकालने का मैं बता दूं, उसको हम ये मान सकते हैं कि वो शॉर्ट मेथड है। तो कैसे निकालते हैं उससे एलसीएम से? शॉर्ट मेथड से आपको यहाँ पे टू लिखना है, यहाँ पे आपको थ्री लिखना है, यहाँ पे फाइव लिखना है। सबसे पहले टू से डिवाइड करो छोटा नंबर, तो टू वन जा टू, बाकी को छोड़ दो थ्री और फाइव।
three five
फिर थ्री से डिवाइड करिए तो यहाँ पे आएगा वन, ये वन पहले वाला वन ही रहेगा, और यहाँ पे फाइव उतार दीजिए।
five five
अब देखिए five से जाएगा तो यहाँ पे वन, वन और one.
three
तो ये आपका एलसीएम अब आपको निकालना है। तो बहुत ही सिंपल, जो नंबर्स आपके पास आए हैं उनका डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो, two into three into five, that is equal to कितना हो गया? थर्टी। तो आपका एलसीएम कितना हो गया? थर्टी। तो इस तरीके से एलसीएम की फीलिंग क्या कहती है कि जो नंबर एलसीएम मतलब वो सबसे छोटा से छोटा नंबर जो तीनों की टेबल में आए, मतलब तीनों का मल्टीपल हो। याद रखना, तीन वर्ड को याद रखना, एल मतलब लीस्ट, सी का मतलब कॉमन, और एम का मतलब multiple, multiple, least common multiple, सबसे छोटा कॉमन मल्टीपल जो तीनों में आए, जो सबसे छोटा हो यानी कि लीस्ट, कॉमन यानी कि जो सब में आए, और मल्टीपल यानी कि जो टेबल में आता है।
common table
ओके, तो ये कहलाता है हमारा लीस्ट कॉमन मल्टीपल, इसको हम बोलते हैं बच्चों एलसीएम, ये कहलाता है हमारा एलसीएम। ओके, अब आप सोचोगे कि भाई हम एलसीएम तो पढ़ रहे हैं, एलसीएम का यूज़ क्या है, है ना, एलसीएम का क्या है, यूज़ क्या है, ये सोच रहे होगे, ठीक है ना। चलो एलसीएम का मैं आपको एक प्रैक्टिकली यूज़ बता देता हूँ कि एलसीएम कैसी प्रॉब्लम में आपको साथ देता है, एलसीएम जो है कैसी प्रॉब्लम में आपका साथ दिया करता है। चलो समझो एलसीएम कैसी प्रॉब्लम में साथ देता है। मान लो आपके सामने, घर के सामने दो स्कूल हैं, दो स्कूल हैं, ओके, दो स्कूल हैं, और दो स्कूल में पहला स्कूल ये आपके सामने दिख रहा है और दूसरा स्कूल ये आपके सामने दिख रहा है, ठीक ना। पहला स्कूल ये है, दूसरा स्कूल ये है, ठीक है ना। इस स्कूल में जो पीरियड्स होते हैं उसकी बेल पंद्रह मिनट में बजती है। कितने मिनट में बजती है?
पंद्रह।
पंद्रह मिनट में, फिफ्टीन मिनट्स में बजती है।
और यहाँ पर जो बेल है वो कितने मिनट में बजती है? मान लो 25 मिनट्स में। कितने मिनट में बजती है? 25 मिनट्स में, ठीक है ना, 25 मिनट्स में। मैं आपसे पूछूंगा, बताइए कि इन दोनों स्कूल्स की बेल कौन से समय में एक साथ बजेंगी? कौन से समय में? अगर आपका स्कूल 8 बजे लगा है, अगर आपका स्कूल कितने बजे लगा है?
आठ
8 बजे, तो कितने बजे ये दोनों बेल एक साथ बज पड़ेंगी? देखो कितनी मजे की बात है, आपको समझ में आएगा एलसीएम कितने चमत्कारिक चीज़ है, कितनी मस्त चीज़ है एलसीएम, आपको समझ में आएगा। देखो दो स्कूल आपके घर के सामने हैं, एक ये वाला और एक ये वाला। इसकी बेल कितने मिनट में बजती है? हर 15 मिनट में बजती है इसकी बेल। और इसकी बेल कितने मिनट में बजती है?
हर पच्चीस मिनट।
25 मिनट में बजती है। अब आओ देखते हैं कि 15 मिनट और 25 मिनट में कब ऐसा समय आएगा कि दोनों बेल एक साथ बजेंगी, दोनों बेल एक साथ।
एक
चलो आओ मजे लेते हैं, देखते हैं। ये 8 बजे का टाइम है, तो 15 मिनट में बेल बजी, मतलब इसकी बेल कितने बजे बजी?
eight
8:15 पे, 8:15 पे। और इसकी बेल कितने पे बजी?
eight twenty five
8:25 पे। बोलो यस और नो। पहली बेल बज चुकी दोनों की, ट्रिंग ट्रिंग, पहली बेल बज गई ना।
हाँ।
इसको मैं फर्स्ट बेल इसका नाम दे देता हूँ और इसकी भी फर्स्ट बेल है, है कि नहीं है? चलो अब देखते हैं इसकी सेकंड बेल देखते हैं। इसकी सेकंड बेल फिर 15 मिनट के बाद मतलब कितने पे बजेगी?
Eight thirty
8:30 पे। और इसकी 25 मिनट के बाद मतलब कितने पे?
eight fifty
8:25 पे, सॉरी सॉरी 8:50 पे।
eight fifty पे
वेरी गुड बेटा, 8:50 पे इसकी सेकंड बेल बजी और इसकी भी 8:30 पे सेकंड बेल बज गई। चलो अब देखते हैं अगली बेल इसकी कितने पे बजेगी?
forty five eight forty five
8:45 पे। और इसकी कितने पे बजेगी?
eight seventy five.
नहीं, 875 नहीं होगा। देखो 850 में आपको 20 जोड़ना है तो 9 बज चुके होंगे, क्योंकि एक घंटे में तो 60 मिनट है, तो मतलब आपके पास 9:15, 9:15, क्योंकि 850 था आपके पास में, और आपको कितने मिनट जोड़ने हैं?
अरे हाँ नाइन बज चुके नाइन फिफ्टीन हो गया हाँ।
25 मिनट जोड़ने हैं। कितने मिनट जोड़ने हैं?
ट्वेंटी फाइव
25 मिनट। तो 25 मिनट में पहले 10 मिनट ऐड हो गए, तो 850 कितना बन गया? 9 बन गया। बोलो हाँ है ना।
हम्म।
और 9 के बाद 10 के बाद कितने बचे? 15 मिनट, तो 15 आप इधर जोड़ दो तो कितने बज गए?
नाइन फिफ्टीन हम्म हो गए।
9:15 हो गए। हो गए कि नहीं हो गए? तो थर्ड बेल 9:15 में दोनों की बजी। बोलो यस और नो।
हाँ।
चलो अगली ऐड करते हैं फिर से,
नाइन बजे बजे
अगली ऐड करते हैं, यहाँ पर कितने बजे बज गई? 9 बज गए, ठीक है ना।
nine o'clock
और यहाँ पर ये वाली बेल बताओ 25, मतलब कितना हो गया? 9 25, 940।
nine forty nine forty
okay, 15 plus 25 बिल्कुल सही, 0 हो गया, 2 1 3 4 हो गया, 940। ये हो गई इसकी 4 नंबर बेल, ये इसकी थर्ड बेल है और ये इसकी फोर्थ बेल है।
nine fifteen होगा।
okay, चलिए देखते हैं और आगे देखते हैं भाई दोनों की कब साथ में बचती है, अभी तो आगे चलना पड़ेगा। हाँ, इसका कितना आ गया बोलो?
नाइन फिफ्टीन
नाइन, नाइन फिफ्टीन, मतलब इसकी फिफ्थ बेल हो गई है। और यहाँ पर ऐड करते हैं हम, यहाँ पर हम ऐड करते हैं, ये हो रहा है टेन बज कर के five minute.
टेन टेन बज के फाइव मिनट टेन बज के फाइव मिनट five minute
Okay, ten बज कर के फाइव मिनट, बिल्कुल सही, फिफ्थ बेल हो चुकी है इसकी। ओके, चलो और ऐड करते हैं, यहाँ पे 9 कितना हो गया?
नाइन बज के Thirty minute.
नाइन में फिफ्टीन में नाइन थर्टी हो चुका है, ये इसकी सिक्स्थ बेल आ चुकी है। और यहाँ पर कितना आ चुका है देखिए ten thirty, बिल्कुल सही, twenty five plus six bell हो गई है।
Ten thirty
और ऐड करते जाओ भाई, देखो कोई मैच तो नहीं हो रहा ना अभी तक। ओ मैच हो चुका है, मैच हो चुका है, ये देखिए नाइन फिफ्टीन और ये भी क्या nine Fifteen, दोनों बेल जो हैं नाइन फिफ्टीन पर बजी होंगी, बट फ़र्क ये रहा होगा, ये बेल इस इस स्कूल का ये कौन सा पीरियड रहा होगा, फिफ्थ पीरियड, और इसका कौन सा Third period.
कौन सा? Nine fifty nine fifteen. Nine fifty. Third.
समझ में आया?
हाँ।
तो ये हो गया, मतलब इनकी दोनों की जो बेल एक साथ बजेगी वो कितने में बजेगी, नाइन fifteen पे।
Nine fifteen.
Yes और नो? तो हम क्या लिखेंगे कि दोनों बेल जो होंगी, the bells, both the bell will be will be ring together.
Ring together in nine fifteen.
Okay, at at in नहीं बेटा, टाइम के लिए एट लगता है। ओके, एट नाइन फिफ्टीन, समझ में आ गया ना? तो ये एलसीएम का कमाल है। एलसीएम आपको बताता है कि इस तरीके की प्रॉब्लम्स में एलसीएम आपकी मदद करता है, ठीक है ना। तो मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूं एलसीएम कहाँ लगता है। जहां पर रिपीटिंग सेंस की प्रॉब्लम होगी, कैसी रिपीटिंग सेंस की प्रॉब्लम होगी, वहां पर आपका एलसीएम लगेगा।
Repeating sense मतलब
क्या लगेगा वहां पर?
एलसीएम।
एलसीएम लगेगा। रिपीटिंग सेंस की प्रॉब्लम होगी वहां पर आपका एलसीएम लगेगा, ठीक है ना।
रिपीटिंग सेंस मतलब
चलिए रिपीटिंग सेंस क्या है एक और एग्जांपल से बता देता हूं। देखिए यहां पर कुछ रिपीट हो रहा था ना, बार बार बेल बार बार बज रही थी ना, हाँ, तो रिपीट जैसा हो रहा था।
अच्छा समझ गया।
एक और प्रॉब्लम लेते हैं, चलो एलसीएम का आपको और फंडा समझ में आएगा। मान लो दो गोले चक्कर हैं, ओके, दो गोले चक्कर हैं, बिल्कुल सही है, दो गोले चक्कर हैं। युवराज यहाँ पर दौड़ रहा है, मार्क युवराज, यहाँ पर युवराज दौड़ रहा है और यहाँ पर लोकेश दौड़ रहा है, दौड़ रहा है। युवराज एक चक्कर को चार मिनट में पूरा करता है। कितने चक्कर को?
एक चक्कर मतलब पूरा सर्कल।
एक चक्कर, पूरा सर्कल लगाने में युवराज को कितने मिनट लगते हैं?
चार।
चार मिनट। और लोकेश को कितने मिनट लगते हैं? छह मिनट लगते हैं। यस, ये स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ पे छह मिनट लगते हैं। मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताइए दोनों पहली बार के बाद दूसरी बार कब सेम पॉइंट पे होंगे? आइए देखते हैं। तो युवराज ने पहला चक्कर लगाया कि देखिए युवराज को कितने लगते हैं? चार मिनट, यस और नो।
चार मिनट।
तो युवराज का फर्स्ट चक्कर कितने मिनट पे लगा? फोर मिनट पे।
थर्ड चक्कर पे लगेगा।
ओके, चलिए देखते हैं। और यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर लोकेश का फर्स्ट चक्कर जो है कितने मिनट पे लगा? सिक्स मिनट पे देखते हैं।
इसका थर्ड चक्कर
ओके, देखते हैं एलसीएम इसका कितना आता है। यहाँ पर युवराज का पहला चक्कर लग गया, युवराज पहले चक्कर में इधर आ चुका है। चलिए युवराज का दूसरा चक्कर कितने मिनट में?
एट मिनट।
एट मिनट हो गया। और लोकेश का दूसरा चक्कर कितने minute?
इसका दूसरा Twelve minute.
Twelve minute. युवराज का तीसरा चक्कर, yes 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 yes, ट्वेल्व मिनट पे युवराज का तीसरा चक्कर खत्म होता है और ये देखिए मैच हो गया है, दोनों एक बार फिर से मिल जाएँगे।
Twelve minute. मैंने कहा था। ये मेरा
मगर इसका मन मतलब ये नहीं है कि दोनों एक बराबर चल रहे हैं। युवराज का ये तीसरा चक्कर है और उसके पापा का कौन सा चक्कर है? ट्वेल्व, मतलब उसके पापा एक लैप पीछे चल रहे हैं। जैसे आपने देखा ना कार रेस देखा होगा आपने, तो कार रेस में क्या होता है, जैसे ये बार बार घूमती है कार, तो पता चला एक खिलाड़ी आगे होता है मगर फिर भी पुरानी वाली कार उसको मिल जाती।
फॉर्मूला
क्यों? क्योंकि वो अपना सेकेंड लैप कर रही होती है और आगे वाला खिलाड़ी third lap lap fourth lap कर रहा होता है। इसका मतलब ये नहीं कि वो आगे कार हो गई है, क्योंकि वो जो कार है वो अपना नेक्स्ट लैप कर रही है और वो पीछे चल रहा है। यस और नो?
हाँ।
हाँ, तो ये जो लोग गेम्स खेलते होंगे उनको समझ में आ रही होगी ये वाली बात, ठीक है ना। तो ये है एलसीएम का कमाल। एलसीएम से ऐसी बहुत सारी चीज़ें फ़ायदे में होती हैं। चलिए तो एलसीएम की प्रैक्टिस अभी थोड़ी देर बाद हम लोग करेंगे। ओके, फिलहाल हम आपसे करते हैं, आगे पढ़ते हैं अपन, जिसका टॉपिक का नाम है दोस्तों HCF. तो अगला टॉपिक मैं आपके सामने लेके आ रहा हूँ HCF. HCF का मतलब क्या है दोस्तों? HCF का मतलब है highest common factor. Yes, highest common factor. बच्चों हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब समझो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता क्या है। जैसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, सबसे पहले आप जानते हो ना, हाईएस्ट तीन शब्द हैं यहाँ पे, तीन शब्द हैं बच्चों यहाँ पे। कौन कौन से तीन शब्द हैं? पहला है हाईएस्ट,
हाईएस्ट कॉमन फैक्टर
बिल्कुल सही, तो तीन शब्द हैं यहाँ पे, एक हाईएस्ट है, कॉमन है, फैक्टर है। हाईएस्ट मतलब सबसे बड़ा, जी हाँ, हाईएस्ट मतलब सबसे बड़ा।
सबसे बड़ा।
कॉमन यानी कि कॉमन जो दोनों में हो, तीनों में हो, चारों में हो, पांचों में हो, जितने भी नंबर दिए गए उन सब में हो, सब में हो, सेम, हाँ कॉमन यानी कि सेम हो, सब में हो।
और दोनों में सेम हो।
और फैक्टर का मतलब तो आप जानते हो।
सिमिलर
चलो कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं तब आपको समझ में आता। मान लो मैं कोई नंबर ले लेता हूं फिफ्टीन और दूसरा मेरे पास नंबर है एटीन।
बिल्कुल।
अब मैं आपसे बोलूं भाई साहब इसके कॉमन फैक्टर लिखो, तो सबसे आदत डालो कॉमन फैक्टर सबसे छोटे से लिखा करो। सबसे पहले वन, ओके, इसका भी कॉमन फैक्टर क्या होता है? वन। तो भैया कॉमन फैक्टर दोनों का वन वन, तो सबका छो, सब पूरी दुनिया के नंबर का कॉमन फैक्टर वन होता है, मगर ये सबसे छोटा कॉमन फैक्टर है। कौन सा कॉमन फैक्टर है?
सबसे छोटा।
हाँ, तो आपसे लोएस्ट कॉमन फैक्टर नहीं पूछा जा रहा है, आपसे बोला जाता है लोएस्ट कॉमन फैक्टर एलसीएफ बताओ, तो आप बोलते वन, बट आपसे पूछा जा रहा है HCF. क्या पूछा जा रहा है?
एस सी
हाँ, आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बनाना है। अगला कॉमन फैक्टर देखो बेटा, दो तो जाता नहीं है, फिफ्टीन का कॉमन फैक्टर टू तो होगा नहीं है, कौन होगा?
थ्री
थ्री होगा। फिर कौन होगा? फाइव होगा।
फाइव भी होगा।
फाइव के बाद कौन होगा? बस फिफ्टीन होगा।
फाइव के बाद फिफ्टीन फिफ्टीन और
कौन होगा? फिफ्टीन होगा। और कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। ओके, वन है, थ्री है, फाइव है, फिफ्टीन है। एटीन के कॉमन फैक्टर निकालो, टू है, थ्री है, सिक्स भी है, ओके, और नाइन है।
टू भी होगा थ्री भी होगा सिक्स भी होगा नाइन भी होगा।
और याद रखो बच्चों कि 18 का हाफ नाइन होता है, आगे कोई कॉमन फैक्टर नहीं मिलेगा, सीधे लास्ट वाला नंबर आपको कॉमन फैक्टर मिलेगा 18। बोलो यस और नो।
हाँ।
अब आइए देखते हैं कॉमन कौन कौन से बन रहे हैं। देखो भाई थ्री तो कॉमन बन रहा है, ये देखो थ्री कॉमन बन रहा है, ओके, फाइव नहीं बन रहा है कॉमन, ये फिफ्टीन नहीं बन रहा है, केवल दो ही कॉमन फैक्टर बन रहे थे, एक वन बन रहा था और एक क्या बन रहा था, थ्री बन रहा था।
थ्री तो कॉमन
तो इनमें बड़ा कौन सा है, थ्री है, तो इसका एच सी एफ जो आपके पास निकलेगा वो क्या निकलेगा, थ्री निकलेगा।
हाईएस्ट थ्री है।
इसका जो एच सी एफ आएगा वो क्या आएगा आपके पास में, थ्री।
Three
तो ये होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। आइए कुछ और नंबर ले लेते हैं। चलिए हम ले लेते हैं आपके सामने नंबर ट्वेल्व ले लेते हैं, ओके, एटीन ले लेते हैं और क्या ले लेते हैं, थर्टी। ये हम कॉमन फैक्टर निकालते हैं इसके, ट्वेल्व के, एटीन के, थर्टी के, तीन नंबर है हमारे पास में, हमने एच सी एफ निकालना है इसका। ओके, अभी हम कंसेप्ट सीख रहे हैं, मेथड नहीं बता रहा हूँ मैं आपको, अभी मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ कि इसका कंसेप्ट क्या है। तो कॉमन फैक्टर के लिए सारे कॉमन फैक्टर लिखते हैं। तो भाई ट्वेल्व के कॉमन फैक्टर पता है आपको सबको, सबसे पहले वन है,
one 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 two आएगा।
इसका भी वन है, वन के बाद इसका कॉमन फैक्टर क्या होता है, टू भी होता है, टू के बाद इसका कॉमन, इसका भी टू होता है, इसका भी टू होता है, ओके।
इसका भी टू टू इसका भी टू
देन इसके बाद इसका कॉमन फैक्टर थ्री है, थ्री से डिवाइड जाता है, डिवाइड जाएगा मतलब वो उसका फैक्टर है, मतलब थ्री इसका फैक्टर है, फोर भी फैक्टर है, ओके, सिक्स भी फैक्टर है, और कौन फैक्टर है, बस अब सीधे ट्वेल्व आएगा क्योंकि ट्वेल्व का हाफ सिक्स हो गया।
थ्री भी होगा। फोर भी होता है। सिक्स भी फैक्टर है हाँ। सेवन नहीं है हाँ बस इतना ही ट्वेल्व
अब एटीन देखिए, एटीन का कॉमन फैक्टर वन है, टू है, थ्री है, सिक्स है, ओके, और कौन है, सिक्स के बाद कौन है, नाइन है, नाइन है, नाइन के बाद सीधा क्या है, एटीन है।
थ्री
थर्टी में कॉमन फैक्टर देखिए वन है, टू है, थ्री है, फोर नहीं है, फाइव नहीं है, सिक्स है, okay, one two, yes five भी है, सॉरी बच्चों, फाइव है, सिक्स भी हो गया, seven eight nine ten, ten हो गया, ओके, और कौन होगा, फिफ्टीन होगा, ठीक है ना, यस।
थ्री फोर नहीं है ए फाइव होगा। हाँ।
आप चाहो तो पता ऐसे भी कर सकते हो, देखो क्या, और थर्टी भी होगा सबसे बड़ा, ओके, आप ऐसे भी पता कर सकते हो क्योंकि थर्टी को आप क्या लिखोगे, वन इंटू थर्टी, तो वन के साथ काय की जोड़ी बनेगी, तीस की, तो तीस आपको इधर लिखना पड़ेगा। यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, देखो थर्टी को आप क्या लिखोगे, टू इंटू कितना होगा, फिफ्टीन, तो एक टुकड़ा इसका टू होगा, साथ में क्या होगा, फिफ्टीन होगा, तो टू लिखोगे तो फिफ्टीन भी आपको लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा ना, यस यस, तो हो गई काम की बात।
तीन। हाँ लिखना पड़ेगा।
अब देखते हैं भाई कॉमन फैक्टर कौन कौन है, तो एक तो वन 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 है, तो ये तो सबसे छोटा हो गया, हो गया कि नहीं हुआ।
वन टू टू टू
फिर इसके बाद देखो टू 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 की भी जोड़ी बन गई है, एक ये भी बन गया है, अरे वाह थ्री की भी जोड़ी बन रही है, वाह थ्री भी है भाई साहब, सिक्स की भी जोड़ी बन रही है, ओहो सिक्स भी है कॉमन फैक्टर, और कौन है, और कोई नहीं दिख रहा है मुझे। और यहाँ पर तो देखिए यहाँ पर कितने कॉमन फैक्टर निकले हैं, वन भी निकला है, टू भी निकला है, थ्री भी निकला है, सिक्स भी निकला है।
टू भी थ्री भी
तो मैंने बोला हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, बोलो क्या होगा, सिक्स, तो एच सी एफ जो होगा इसका क्या होगा, सिक्स होगा।
सिक्स
मतलब जो सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर है वो कितना होगा, सिक्स होगा। सबसे जो बड़ा कॉमन फैक्टर है, जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो क्या होगा, सिक्स होगा। आई बात समझ में ना।
हाँ तो ये है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालने का आइडिया। अब मैं आपको इसकी मेथड बता रहा हूँ कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की मेथड क्या है। आइए देखते हैं इसकी मेथड क्या है। तो हाईएस्ट कॉमन मेथड को निकालने के दो मेथड मेथड है, एक है फैक्टर मेथड और एक है शॉर्टकट मेथड। तो पहले मैं आपको फैक्टर मेथड बताता हूँ कि जैसे यही क्वेश्चन है आपके पास में ट्वेल्व, ओके ट्वेल्व है और कौन सा था भाई, एटीन था और क्या था, थर्टी था आई थिंक, यस। इसकी आपको निकालनी है क्या, HCF निकालना है। तो क्या करो, सबसे पहले मैं फैक्टर मेथड बता रहा हूँ। तो ट्वेल्व का फैक्टराइजेशन कर लो तो क्या हो गया, टू सिक्स ज़ा twelve, okay excuse me, yes. तो क्या हो गया भाई साहब, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, ये सिक्स आ गया, यहाँ पे टू ही रहेगा, ओके। फिर यहाँ पे क्या हो गया, टू थ्री ज़ा सिक्स हो गया, यहाँ पे टू है और यहाँ पे सॉरी थ्री से जाएगा, थ्री वन जा थ्री। तो आप क्या लिख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आप लिख सकते हो two into two into three, बस हो गया।
Three.
एटीन को आप फैक्टराइज कर दो, एटीन का फैक्टर निकालो, एटीन का टू से नाइन,
Two से नाइन थ्री से थ्री टाइम्स थ्री से वन टाइम्स
बिल्कुल सही, थ्री इतना हो गया। तो इसको आपने लिखा two into three into three, okay. And then यहाँ पर आपको थर्टी का करना है तो थर्टी का फैक्टर कर दीजिए,
टू से टू से फिफ्टीन टाइम्स थ्री से फाइव टाइम्स फाइव से वन टाइम्स
बहुत सही। तो ये इसका फैक्टराइजेशन है दोस्तों। ये जो फैक्टराइजेशन हमने किया है, आप देखो ध्यान से, इनमें हर जगह प्राइम नंबर आ रहे हैं, इसलिए इनका पूरा नाम है प्राइम फैक्टराइजेशन। ये जो काम हम कर रहे हैं इसको हम क्या बोलते हैं, प्राइम फैक्टराइजेशन।
prime factorization
इसको हम प्यार से फैक्टराइजेशन भी बोलते हैं, बट इसका नाम है प्राइम फैक्टराइजेशन। तो ये प्राइम फैक्टराइजेशन है दोस्तों। तो आइए हम प्राइम फैक्टराइजेशन को लिखते हैं। यहाँ पे क्या आ जाएगा प्राइम फैक्टराइजेशन में, देखिए यहाँ पर आ जाएगा two into three into five.
two into three into five three into five
अब देखिए मैं आपको पहले क्या सिखाता हूँ, H C F. H C F कैसे निकालते हैं। आप ये देखो कि कॉमन पूरा पूरा कौन बन रहा है, जिसमें पूरे जोड़े बन रहे हैं। तो देखो भाई साहब, एक जोड़ा आपका टू का बन रहा है और एक जोड़ा आपका पूरा पूरा किसका बन रहा है, थ्री का।
और थ्री थ्री का
तो HCF आएगा two multiply by three, answer कितना हो गया, सिक्स। तो सिक्स इसका HCF हो गया। अब मैं यहीं से आपको एलसीएम भी निकालना सिखा देता हूं इस मेथड से। एलसीएम देखो भाई, एक तो एलसीएम में सबसे पहले उनको ले लो जिनमें कंप्लीट जोड़े बने हैं।
परफेक्ट वाले
तो किसके किसके कंप्लीट जोड़े बने हैं, टू के और थ्री के। अब जिनके कंप्लीट जोड़े नहीं बने उनको भी वन वन टाइम लेते जाओ। तो देखो कंप्लीट जोड़ा किसका नहीं बना है, टू का नहीं बना है, तो इसे भी ले लो, टू भी ले लो।
टू का थ्री का फाइव का
एक जोड़ा इसका भी नहीं बना तो इसे भी ले लो, और एक जोड़ा फाइव का भी नहीं बना तो इसे भी ले लो।
थ्री का five
मल्टीप्लाई कर दो, टू थ्री जा six, six to जा twelve,
three six six two twelve twelve three thirty six thirty six multiplied by five
twelve three जा thirty six and thirty six multiplied by five. So thirty six multiply by five, I think देखिए पाँच गुणे छः तीस, one eighty.
zero three five one eighty
Yes, तो इसका आंसर कितना आएगा, वन एट्टी। तो जो एलसीएम होगा वो कितना आएगा, वन एट्टी हो जाएगा। कितना हो जाएगा, one eighty.
one eighty
Okay, तो ये है HCF निकालने की फैक्टर मेथड। अब आइए देखते हैं इसकी शॉर्टकट मेथड, मैं आपको HCF की बता रहा हूँ।
LCM के लिए बताइए।
HCF की शॉर्ट मेथड, तो मैं क्या करूँगा, देखिए यहाँ पे ट्वेल्व रख दो, यहाँ पर क्या रख दो, ट्वेंटी था ना, एटीन था, और यहाँ पर क्या है?
हाँ एटीन था थर्टी
थर्टी है। चलिए शॉर्ट मेथड, शॉर्ट मेथड में आपको ऐसा नंबर लेना है जिसमें तीनों में डिवाइड जाए, तो टू से जाएगा।
टू से जाएगा।
टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा eighteen and to fifteen जा थर्टी।
Six nine fifty
फिर अगेन आपको वही नंबर लेना है जिसमें पूरा डिवाइड जाए, आप थ्री ले लीजिए।
three three थ्री टू जा सिक्स थ्री थ्री जा नाइन थ्री फाइव जा फिफ्टीन।
एग्जैक्टली। अब देखिए अब कोई नंबर नहीं है जिससे पूरे में डिवाइड जाए, अब किसी से डिवाइड नहीं जाएगा, तो बस यहीं पर एच सी एफ को रोक दीजिए और लिख दीजिए जिससे जिससे डिवाइड गया है, two into three answer equal to six.
अब प्राइम से जाएगा। थ्री टू जा six
अगर आप इसके आगे डिवाइड करते हैं तो फिर क्या निकल आएगा आपका LCM.
L C M
अगर आपने इसके आगे डिवाइड किया, क्योंकि सब में एक साथ डिवाइड नहीं जाएगा, तो आपका एलसीएम निकलेगा। करके देख लीजिए, अगर आप आगे डिवाइड करते हैं तो टू से डिवाइड देंगे तो यहाँ पे आएगा वन, यहाँ थ्री और यहाँ फाइव।
two one जा टू थ्री फाइव थ्री से वन वन फाइव फाइव से one one five
फिर थ्री से करेंगे तो यहाँ पे वन, यहाँ पे भी वन, यहाँ पे फाइव, और फाइव से करेंगे तो यहाँ पे वन, यहाँ पे वन और यहाँ पे वन। सो आपका जो एलसीएम आएगा वो क्या आएगा, two into two, two into three into two into three into five, जिसको सॉल्व करने के बाद आपके पास कितना आएगा वन एट्टी।
one eighty
कितना आएगा One eighty.
one eighty.
तो ये है आपका एलसीएम और एचसीएफ निकालने का तरीका। इस तरीके से आप जो है अपने एलसीएम और एचसीएफ को निकाल सकते हैं। ये हुआ वे एलसीएम और एचसीएफ निकालने का। इसको नोट कर लीजिए। ओके, तो दोस्तों आइए अब इसका हम न्यूमेरिकल करते हैं कि इसकी हम देखेंगे कि इसके हम न्यूमेरिकल, इसके न्यूमेरिकल कराएँगे आपको हम। मैं आपको समझाता हूँ कि इसका क्वेश्चन कैसे आता है। एचसीएफ की मीनिंग आपकी लाइफ में कैसी लगेगी। आपने बोला सर एचसीएफ तो हमने पढ़ लिया, बट इसका हमारी ज़िंदगी में यूज़ क्या है, एक तो यूज़ बता दो। चलो मैं आपको एक यूज़ बताता हूँ। मान लो आपके घर में कोई बर्थडे पार्टी है, किसी बच्चे की या आपकी बर्थडे पार्टी है, ओके। अब बर्थडे पार्टी में आपने कुछ कोल्ड ड्रिंक मंगाई है। क्या मंगाई है? कोल्ड ड्रिंक मंगाई है, ओके। अब कोल्ड ड्रिंक में आपके पास में, कोल्ड ड्रिंक में आपके पास में
Flavour
ट्वेल्व कार्टून पेप्सी है। ट्वेल्व पैक्स क्या हैं? बड़े बड़े कार्टून बॉक्स होते हैं ना बेटा, ऐसे कार्टून।
Pepsi हाँ
तो ट्वेल्व कार्टून जो हैं आपके पास में किसके हैं बच्चों? पेप्सी के हैं।
पेप्सी के
किसके हैं? पेप्सी के हैं, ओके। देन इसके बाद में आपके पास एटीन जो बड़े बड़े पैक्स हैं वो किसके हैं?
मरिंडा
मिरिंडा के हैं, ओके। फैंटा के या मिरिंडा के, जिसके कह लो।
फेंटा
चलो मैं फैंटा ले लिया, ओके। एंड then आपके पास में जो कितने हैं, ट्वेंटी जो पैक्स हैं, ओके, ट्वेंटी पैक्स आपके सॉरी थर्टी पैक्स, थर्टी पैक्स आपके पास में किसके हैं?
कोका कोला
कोका कोला के हैं।
थम्स अप के कर दो।
थर्टी पैक्स आपके पास में किसके हैं? थम्स अप के हैं। चलो भाई,
थम्स अप
ओके, थम्स अप के पैक्स बड़े बड़े हैं, ये लो भाई सब
मिट गया थोड़ा सा।
थम्स अप, अब समझो भाई, फीलिंग समझो मेरी। बच्चों ये इतने पैक्स आपके पास में आ चुके हैं, ठीक है ना?
बिल्कुल।
बिल्कुल आपने इतने पैक्स जो हैं आपने अपने पास मंगा लिए हैं। अब देखो यार, अगर तुम इन पैक्स को ऐसे खड़े खड़े करके रखते जाओ अपने गोदाम में, गोडाउन में, जहाँ पर तुमको इनको रखना है, तुम अगर अपने पैक्स को ऐसे ऐसे करके रखते जाओ, जरा एक बार सोचो कैसे लगेंगे। ये आपने ट्वेल्व पैक लगा दिए, वन टू थ्री ऐसे करते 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 बारहवें नंबर का कार्टून यहाँ रख दिया, रख दिया, बोलो हाँ।
हम्म।
ओ जगह ही खत्म हो गई, चलो मेरे को यहाँ जगह बनानी पड़ेगी।
हम्म।
तो एटीन नंबर का कार्टून यहाँ पर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा?
बिल्कुल।
आएगा, बड़ा गंदा लगेगा, लगेगा कि नहीं लगेगा?
बहुत घटिया।
और ट्वेंटी नंबर का कार्टून यहाँ पर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा?
बहुत घटिया लगेगा।
बहुत ही घटिया लगेगा। आप सोचोगे कि मैं क्या करूँ कि मेरे सबके सब ये कार्टून जो है बराबर बराबर आ जाएं। कैसे आ जाएं? बराबर।
बराबर बराबर।
मैं कितने नंबर नंबर ऑफ कार्टून्स लगाऊं कि ये बिल्कुल इक्वल इक्वल आए और अधिक से अधिक हाइट रहे इनकी, बट इक्वल इक्वल आए। बोलो यस और नो? हाँ, तो अगर आप सिक्स सिक्स के कार्टून बनाओगे तो कैसे आया सिक्स? आपने एच सी एफ निकाला। क्या निकाला?
S C F.
H C F अभी आपने देखा था ना, इसका कितना आया था? सिक्स आया था। कितना आया था?
सिक्स आया था।
सिक्स आया था। अब मजे की बात देखो, सिक्स सिक्स के आप यदि रैक बनाओगे one two three four five six, तो ये पेप्सी के कितने रैक बनेंगे?
Five six. Six two twelve rack.
हाँ, कितने रैक बनेंगे? ट्वेल्व रैक, क्योंकि ट्वेल्व पैक हैं, ट्वेल्व कार्टून है, तो सिक्स का एक बंडल यहाँ जम जाएगा।
Two twelve rack नहीं बनेंगे, टू रैक बनेंगे।
हाँ टू रैक, सॉरी बच्चों, टू रैक्स बनेंगे क्योंकि ट्वेल्व टोटल हैं, तो यहाँ पे सिक्स आ जाएगी और यहाँ पे भी सिक्स आ जाएगी, तो कितने रैक बन गई? टू रैक बनी ना।
टू। हाँ।
अच्छा एटीन पैक है तो बताइए कितने रैक बन गई?
थ्री।
थ्री रैक बन गई, आए ना मजे से, थ्री रैक बन गई।
हाँ।
और थर्टी पैक है तो कितने रैक बन गई?
फाइव।
फाइव रैक बन गई। अब आप सारे के सारे मजे से देख पाओगे कि नहीं देख पाओगे बताओ भाई?
आराम से।
आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आएगा कि शुरू की टू रैक किस चीज़ की है भाई साहब? पेप्सी की है।
पेप्सी की।
शुरू की टू रैक किसकी है?
पेप्सी की।
पेप्सी की है। अगली जो दो रैक्स हैं वो किसकी हैं?
हम्म, अरे हम्म, फैंटा।
हाँ, अगली जो दो रैक्स हैं वो ज़्यादा बना दी मैंने, हाँ अगली जो दो रैक्स हैं, है ना, ट्वेल्व था ना, सिक्स सिक्स टू, एटीन था, एटीन थी ना, हाँ एटीन मतलब थ्री रैक्स।
एटीन था यार।
कितनी रैक्स? थ्री रैक्स किसकी हैं? फैंटा की।
फैंटा की। और फाइव थम्स अप की।
और अगली जो फाइव रैक्स हैं थम्स अप की हैं। यस और no?
T H T H T H.
One two three four five, ये जो फाइव रैक्स हैं वो किसकी हैं? थम्स अप की हैं। बोलो यस और नो? और हर रैक में कितने कार्टून लगे हैं?
बिल्कुल।
सिक्स।
Six six six.
कितने लगे हैं कार्टून? सिक्स। तो आपको कैसे पता चला कि मुझे सिक्स सिक्स के बॉक्स लगाने पड़ेंगे? एच सी एफ से।
S C F.
तो एच सी एफ क्या करता है? इक्वल इक्वल अमाउंट में चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट करता है, इक्वल अमाउंट में चीज़ों को डिस्ट्रीब्यूट करता है, समझ गए ना।
इक्वल अमाउंट में चीज़ों बदलाव होता करता है।
और जो सबसे बड़ी कतार बनेगी बॉक्सेस की, सबसे बड़ी जो कतार बनेगी वो कितने बॉक्स की बनेगी? छह बॉक्स की। यस और नो? सबसे बड़ी जो कतार रहेंगी उसमें कितने बॉक्स बनेंगे? छह बॉक्स।
छः
अगर आप छह से ज्यादा बॉक्स रखते हैं तो इक्वल अमाउंट का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा, फिर कोई कतार बड़ी हो जाएगी और कोई कतार छोटी, समझ गए ना।
नहीं छोटी। हाँ।
हाँ, तो इसलिए सबसे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए आपके पास HCF कितना निकला है? सिक्स, है ना कमाल की चीज।
सिक्स हाँ।
तो ये HCF से हमें पता चलता है। तो मैंने दोस्तों आपको एलसीएम भी क्लियर कर दिया कि एलसीएम किस तरीके की प्रॉब्लम में लगेगा, जिन प्रॉब्लम में कहीं ना कहीं रिपीट इन्वॉल्व होगा वहां पे एलसीएम लगेगा,
क्या
और जिन प्रॉब्लम में कहीं पर ना कहीं मैक्सिमम नंबर ऑफ इन्वॉल्व होगा, क्योंकि आपको पता है कि यहां पर आपने मैक्सिमम नंबर ऑफ बॉक्स रखे थे, रखे थे कि नहीं रखे थे?
हाँ।
हाँ, maximum number of box equal divisions के लिए यदि यूज होगा तो क्या लगेगा वहां पे? HCF।
S
तो बच्चों HCF और एलसीएम के क्वेश्चन बहुत ही तगड़े आते हैं, और ये कंसेप्ट जो है आपकी क्लास से यानी क्लास फोर्थ से स्टार्ट होकर के ये कंसेप्ट क्लास टेंथ तक चलता है। आप यकीन मानिए जो मैंने अभी आपको ये जो क्वेश्चन कराया है पेप्सी का, थम्सअप का, कोका कोला का, ये क्वेश्चन क्लास टेंथ का है। किस क्लास का है? टेंथ क्लास का क्वेश्चन है, मगर देखिए आपको ये अभी समझ में आ गया, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है अगर आपने समझ लिया एलसीएम की HCF की आपके अंदर फीलिंग आ गई तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ये वाला क्वेश्चन जो बेल वाला है, ये क्वेश्चन भी क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जाम में आया था, बेल वाला क्वेश्चन जो मैंने बनवाया था आपसे, ये वाला क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन भी क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जामिनेशन में आया था।
मैंने रनिंग का था।
हाँ रनिंग वाला और सॉरी ऊपर है बेल वाला, यस बेल वाला, ये वाला है।
हाँ घंटी बजती
तो आइए अब करते हैं कुछ मज़ेदार क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं, ठीक है ना। उन क्वेश्चंस को हम यहाँ पर करेंगे, देखेंगे कि वो क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चंस तो आपने देख लिए, अब आइए करते हैं कुछ क्वेश्चंस जो एग्जाम में आपके पूछे जा चुके हैं, उन क्वेश्चंस को हम देखते हैं। देखिए ये आपकी वर्कशीट है आपके सामने, और आपको अब हम कराएंगे इसका सोल्यूशन, है ना। इसका हम सोल्यूशन कराएंगे वन बाई वन क्वेश्चन। देखिए किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं HCF के, एलसीएम के। तो सबसे पहला मैं क्वेश्चन ले रहा हूं, देखिए ये वाला, ये आपके सामने क्वेश्चन है, इसको हम लेकर के चलते हैं अपने एरिया में और इसके साथ हम निपटेंगे। तो ये आ चुका है आपका क्वेश्चन।
ओ हाँ आ गया।
चलिए ये आपके पास में क्वेश्चन आ चुका है। ये देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। ओके, ये देखिए क्वेश्चन का कहना है, a merchant has 120 litres and 180 litres two kind of oil. He want to sell the oil filling the two kinds of tins in equal volume. Find the greatest volume such a tin. भाई बस बहुत बढ़िया बात। क्या कह रहा है कि एक मर्चेंट के पास दो पानी, दो कंटेनर हैं, दो क्या है?
कंटेनर
कंटेनर है। एक कंटेनर में 120 लीटर का ऑयल भरा हुआ है और दूसरा जो कंटेनर है बड़ा वाला है, उसमें कितने लीटर का भरा हुआ है?
one eighty
180 लीटर का ऑयल भरा हुआ है।
sixty
अब कह रहा है कि वो जो है इस कंटेनर के ऑयल को he want to sell the oil by filling the two kinds of tins in equal volume. अब कह रहा है कि ये जो है, है ना, ये इनके ऑयल को ऐसे डिब्बे में रखना चाह रहा है, ऐसे डिब्बे में रखना चाह रहा है कि चाहे, सुनना भाई बहुत ध्यान से सुनना, आपको इस वाले ऑयल को भी और इस वाले ऑयल को एक ऐसे साइज के डिब्बे में रखना है, ऐसे साइज के डिब्बे में रखना है कि ये वाला तेल भी पूरा पूरा आ जाए और ये वाला तेल भी पूरा पूरा आ जाए, चाहे डिब्बे कितने ही लगें, है ना।
रखना चाह रहा है। मतलब इक्वल अमाउंट में।
तो बताइए इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट करना है दोनों तेल को। ओके, तो बताइए क्या करना पड़ेगा, HCF या LCM?
S C F
very good, क्या करना पड़ेगा यहाँ पे? HCF.
C F
मतलब हमें 120 का और 180 का क्या करना पड़ेगा? HCF. तो आइए शॉर्ट मेथड से मैं करता हूँ इनका HCF और देखते हैं क्या आंसर आएगा।
H C F one twenty और वन एटी टू से
120 और 180। ओके, देखिए ये हम किसका HCF कर रहे हैं? अमाउंट का, कैपेसिटी का। तो जो हमारा आंसर आएगा वो भी क्या आएगा? कैपेसिटी में आएगा, है ना, यस, लीटर्स में।
कैपेसिटी में लीटर्स में।
तो 120 सबसे पहले 2 से जान दीजिए, तो 60,
टू से सिक्सटी हाँ नाइन्टी हाँ। टू से थर्टी और फोर्टी फाइव हाँ।
2 से 45। अब 3 से जाएगा, देखिए 3 से 10 टाइम्स एंड ये कितने बार?
थ्री से टेन टाइम्स ये नहीं पता मुझे।
15 टाइम्स, 15 थ्री ज़ा 45। ओके, एंड then इसके बाद ये जाएगा, किससे जाएगा ये?
टू से जाएगा
ये इसके बाद ये 5 से जाएगा। किससे जाएगा? 5 से।
टू से भी जा सकता
सो 5 टू ज़ा टेन एंड 5 थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब देखिए अब कोई नंबर कॉमन डिवाइड नहीं करेगा, तो यहीं पर आपका HCF आ गया। अब आप इसके आगे जाएंगे तो कोई नंबर डिवाइड नहीं करेगा दोनों को, इसको अलग करेगा और इसको अलग करेगा। तो ये आ गया आपका HCF। मतलब जो सबसे ज़्यादा कैपेसिटी उस डिब्बे की होगी जो इक्वल पार्ट में इसको ब्रेक करेगी, two into two into three into five, two two ज़ा four and four five ज़ा, मतलब कितना हुआ?
sixty sixty litre
60 लीटर्स। यस और नो? मतलब वो हाईएस्ट कैपेसिटी का डिब्बा जो इसको भी इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करे और इसको भी इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करे, कितना होगा? 60 लीटर का।
sixty sixty
कितने लीटर का होगा? 60 litre का। तो answer capacity of the tin equal to how much? 60 litre.
litre
Okay, अब ये भी पता कर लेते हैं कि किसके कितने डिब्बे बनेंगे। ये 120 लीटर का है तो 60 60 के पार्ट में डिवाइड करोगे तो इसके कितने पैक बनेंगे?
टू हाँ थ्री
2 पैक्स। और इसके कितने पैक बनेंगे? 3 पैक। यस और नो? मतलब टोटल कितने पैक्स बनेंगे, कितने डिब्बे वो अपनी दुकान में लगाएगा? 5 डिब्बे। कितने डिब्बे?
फाइव
5 डिब्बे, जिसमें एक ए वाला फर्स्ट जो आपका ऑयल है, ए के कितने बनेंगे? दो डिब्बे। और बी के कितने डिब्बे बनेंगे?
दो डिब्बे। बी के तीन डिब्बे।
बिल्कुल सही, बी के जो बनेंगे वो कितने बनेंगे?
तीन डिब्बे।
तीन डिब्बे बनेंगे। और इन सब की जो वॉल्यूम है वो इक्वल है, sixty litre, sixty litre, sixty litre, sixty litre, sixty litre, है ना कमाल की चीज।
हाँ। Sixty litre sixty litre.
तो HCF क्या करता है?
हाँ।
बिल्कुल इक्वल इक्वल पार्ट में ब्रेक कर देता है, है ना।
डिवाइड कर हाँ।
यस, तो इक्वल इक्वल अमाउंट में HCF का काम है डिवाइड करना, बिल्कुल इक्वल इक्वल अमाउंट में डिवाइड करेगा। हाँ, किसी के ज़्यादा बनेंगे, किसी के कम बनेंगे।
कम।
जैसे यहाँ पर फर्स्ट टाइप के कम बने थे क्योंकि उनकी शुरुआत में अमाउंट भी कम थी 120, बट सेकंड टाइप के ज़्यादा बने क्योंकि उनकी अमाउंट भी क्या थी, ज़्यादा थी।
ज़्यादा।
बट मौका सबको बराबर मिलेगा, सबके 60 60 ही रहेंगे। क्लियर हुआ?
बिल्कुल।
यस। तो चलिए आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा, क्या कहता अगला क्वेश्चन। ये देखिए भाई साहब, ओहो ये तो स्कूल वाला ही क्वेश्चन आ गया फिर से, है ना। देखते हैं, और मेरे को स्कूल वाला क्वेश्चन लग रहा देख के तो मेरे मन में घंटी बजी, और जैसे कि इस क्वेश्चन में भी घंटी बज रही है तो आप लोग भी बता दो कि ये जो क्वेश्चन है ये एलसीएम का है कि HCF का है, जरा बता दो आप लोग। घंटी वाला क्वेश्चन है ना, इसलिए मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ कि घंटी बज रही है भाई साहब, तो बताइए ये क्वेश्चन कैसा है, एलसीएम का है कि HCF का है।
देख लूँ पहले क्वेश्चन।
चलो देखते हैं। आ ओके देखते हैं।
एलसीएम है।
देखो क्या कह रहा question. Six bells commence together and toll of at an, देखो and toll at intervals of two, four, six, eight, ten and twelve second.
LCM है।
भाई बहुत बढ़िया। देखो बच्चों क्या कह रहा है कि एक जो, एक जो छह घंटियां लगी हुई हैं, मतलब देखो ये बेटा बेल वन है, ये बेल टू है,
छः घंटे। Bell three, bell four, bell five, bell six.
बस छह बेल्स लगी हुई हैं। और ये छह बेल्स जो हैं बेटा अलग अलग समय में एक बजती है दो सेकंड के बाद, कितने सेकंड के बाद?
दो सेकंड के बाद।
हाँ मतलब दो सेकंड के बाद फिर से बज जाएगी। ओके, ये कितने सेकंड के बाद बजती है? चार के बाद।
चार, छः, आठ, दस, बारह।
ये कितने के बाद? ये कितने के बाद? ये कितने के बाद? ये कितने के बाद? हाँ बारह के बाद।
मतलब वही
ओके हाँ, अब कह रहा है कि तीस मिनट में ये कितने बार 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 ट्रिंग ट्रिंग करी होंगी, कितने बार तीस मिनट में ये कितने बार ट्रिंग ट्रिंग हुई होंगी।
कितने बार,
चलो थोड़ा सा मैं पहले लॉजिक से दिखा दूं, बाद में मैं इसकी मेथड करवाऊंगा कि तीस मिनट में ये कितने बार बजी होंगी।
मतलब छः की छः घंटियाँ।
चलो हाँ, छः की छः घंटियाँ थर्टी मिनट्स के अंदर, थर्टी मिनट्स मतलब कितने second? Thirty multiply by sixty, thirty multiply by sixty that is equals to, हाँ आधे घंटे मतलब थर्टी मिनट में कितने बार बजी होंगी, तो थर्टी मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी मतलब कितना, अठारह सौ सेकेंड।
fifteen, मतलब आधा घंटा। ज़ीरो वन एटी।
नो नो बेटा, एटीन हंड्रेड सेकेंड।
हाँ।
एटीन हंड्रेड सेकेंड में ये घंटियां एक साथ कितने बार बजी होंगी? तो भैया पहले तो ये पता लगाते हैं कि पहली बार ये कब बजी थी एक साथ। ये दो सेकेंड में रिपीट होती है, बोलो हाँ।
है ना? ये चार सेकंड में, ये आठ में, ये छः में, ये दस में, ये बारह में। बोलो यस और नो। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने टाइम स्टार्ट किया, मेरा टाइम सबके लिए zero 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 मैंने सेट कर दिया।
ज़ीरो ज़ीरो बिल्कुल।
चलो टाइम बढ़ता गया। पहली घंटी इसकी कितने में बजी?
टू सेकंड में
टू सेकंड में बज गई। इसकी पहली घंटी कितने सेकंड में बजी?
टू सेकंड
टू सेकंड में, ठीक है ना? हाँ, इसकी पहली घंटी कितने सेकंड में बजी?
फोर सेकंड में
फोर में। इसकी कितने बजी? सिक्स में।
ए सिक्स में एट में टेन में ट्वेल्व में ट्वेल्व में।
इसकी कितने बजी? एट में। इसकी टेन में। और इसकी कितने में? ट्वेल्व में। अब देखो आपको देखना है, जब इसकी जो सेकंड घंटी है वो कितने बजी होगी? फोर में। इस वाली बेल की सेकंड घंटी कितने घंटे कितने बजेगी?
हाँ फोर पे ए थर्ड वाली मतलब मतलब बेल वन का ही चला रहा है।
फोर पे। थर्ड वाली कितने पे? सिक्स पे। यही नहीं, बेल बेल वन तीसरे बार कब बजी होगी? सिक्स सेकेंड पे।
Six second eight second
फोर्थ बार एट पे, फिर टेन पे, फिर ट्वेल्व पे,
ten second twelve second fourteen second sixteen second eighteen second.
आराम से आराम से फोर्टीन पे, फिर सिक्सटीन पे, फिर एटीन पे, फिर ट्वेंटी पे बजी होगी ना।
वो की टेबल ही है। ट्वेंटी पे। इससे आगे भी जाएगा।
चलो अभी जाएंगे बट अभी रुक जाओ थोड़ा सा। ये गए भाई, पहली बेल हो गई। अब दूसरी बेल देखते हैं भाई साहब। दूसरी बेल कितने बजी?
फोर की टेबल है।
फोर बन जा फोर पे, फिर दूसरी बार एट पे,
फोर थ्री ट्वेल्व फोर फोर जा फोर फोर जा सिक्सटीन
फोर थ्री जा ट्वेल्व, फिर कितने पे? हाँ, फिर
फोर फाइव जा ट्वेंटी twenty four twenty eight thirty two thirty six forty.
फिर फोर फाइव जा ट्वेंटी, फिर Okay, ये चलिए अब देखते हैं ये वाली है ना, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा सिक्स फोर जा सिक्स फाइव जा थर्टी, फिर
इससे भी twelve twelve eighteen ट्वेंटी फोर थर्टी सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स सिक्स सेवन जा फोर्टी टू सिक्स सेवन जा फोर्टी एट सिक्स नाइन जा सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर सिक्स नाइन जा सिक्सटी एट की एट वन जा एट एट टू जा एट टू जा एट टू जा सिक्सटीन एट थ्री जा ट्वेंटी फोर एट फोर जा थर्टी टू एट फाइव जा फोर्टी एट सिक्स जा forty eight
ओके एक मिनट एक मिनट, एट थ्री जा थर्टी टू, एट फोर जा थर्टी टू,
एट फाइव जा फोर्टी
फोर्टी, हाँ फिर
फोर्टी four zero forty eight fifty six शायद। हाँ फिफ्टी सिक्स।
फिर
इसके बाद क्या था? सेवेंटी टू शायद। सीधे नहीं आ रहा था सिक्सटी।
सिक्सटी फोर,
हाँ अब सेवेंटी टू आएगा अब आएगा एट्टी एट्टी बस ten
ओके ओके। चलो अब देखो, तो टेन के बाद ट्वेंटी, थर्टी
thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety hundred.
और ट्वेल्व का फिर
Twelve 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 two जा ट्वेंटी फोर ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी ट्वेल्व सेवन जा फोर्टी एट। ये गलत बोल दिया। ट्वेल्व सेवन जा
ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू,
ट्वेल्व सिक्स जा हाँ ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर ट्वेल्व ट्वेल्व सेवन एटी फोर होता है ना?
हम्म।
ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स ट्वेल्व नाइन जा one hundred eight twelve nine twelve ten जा वन
ओके तो बच्चों ये आपके पास में घंटियों के रिपीटेशन दिए हैं। अब वो समय तलाशो जो घंटी एक बार सारी घंटियाँ एक साथ बजी होंगी, वो समय आप तलाशो, ठीक है ना? तो देखो भाई साहब, अगर आप बात करते हो एट की, है ना, तो आप एट की बात करते हो तो एट में देखो ध्यान से क्या क्या हो रहा है। एट में ये बज रही है, ये बज रही है और कोई नहीं बज रही है, ठीक है ना?
कोई नहीं बज रही,
तो कौन सा ले लो आप, चलो अब सोचोगे आप, आप क्या करो, सबसे बड़ा नंबर लो, क्योंकि सबसे बड़ा नंबर ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि बड़े नंबर की तो मानना पड़ेगा, बोलो यस की नो।
हाँ।
हाँ तो सबसे बड़ा नंबर मैं 24 लेके चलता हूँ, देखो 24, तो 24 इसमें नहीं आ रहा है, मतलब ये तो बजेगी फिर ये नहीं बजेगी। चलो मैं 60 लेकर के चलता हूँ, तो 60 यहाँ पे बैठा है, यहाँ पे बैठा है, बट यहाँ पे 60 नहीं बैठा है, लो बड़ी प्रॉब्लम हो गई।
बिल्कुल नहीं है। नहीं।
60 के बाद एक काम करो भाई साहब, कौन सा नंबर ले लिया जाए, अब तो बहुत ही बड़ी टेंशन हो रही है, है ना। कोई कोई भी नंबर आपको 24 भी नहीं मिल रहा, 24 देखो यहाँ पे बैठा है, 24 यहाँ नहीं मिल रहा है, ठीक है ना।
ट्वेंटी फोर ले लेते हैं। यहाँ भी मिल रहा है वैसे, यहाँ भी मिल रहा है।
अरे तो मिलना सब में चाहिए ना, तब तो ही होगा। तो सब 24 की बात हो चुकी ना, इसमें आ ही नहीं रहा है।
बात तो है भी।
सब में एक साथ घंटी कम से कम बजनी चाहिए, एक साथ सब में घंटी बजे, आपको ऐसा नंबर ढूंढना है। तो 12 भी नहीं है, 24 भी नहीं है, 36 भी नहीं है, 36 है क्या, नहीं है, है ना।
ट्वेल्व भी नहीं है ना। देख लो बिल्कुल नहीं।
आ, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, okay.
टू की टेबल से शुरू
Wait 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 भाई मेरे, वेट, थोड़ा सा वेट करो। आ, चलो तो हम क्या करते हैं, हम एक काम करते हैं, अब हम थक चुके हैं, अब हम डायरेक्टली क्या करते हैं, एलसीएम निकालते हैं। क्या निकालते हैं, एलसीएम।
तो अपन लोगों ने इतनी मेहनत
हम लोगों ने इतनी मेहनत कर ली, अब हम एलसीएम निकालते हैं कि आखिर कितने सेकंड के बाद ये सारी घंटियां कॉमनली बज रही हैं, मतलब हम इनका कॉमन मल्टीपल निकालते हैं two four six eight ten twelve का। तो यहाँ पे मैंने ये खींचा और मैंने लिखा क्या, two four
two four six eight ten
and twelve, ठीक है ना। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व।
two से वन two three four five
फिर टू से जाएगा, देखिए वन बार, वन बार, थ्री बार, टू बार, फाइव बार, थ्री बार।
two से जाएगा वन थ्री बार टू बार फाइव बार थ्री बार।
फिर टू से जाएगा one times, one times, three times, one times, five times, three times.
अब हाँ two one times three times one times five times three times. अब थ्री से जाएगा one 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 five
अब थ्री से जाएगा one one three one three one बार चला गया, ये फाइव गया, यहाँ पे वन गया, यस और नो।
हाँ फाइव से one one one
एंड फाइनली फाइव से one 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 one, सब कुछ वन हो गया। तो एलसीएम हमारा आ चुका है, LCM equal to two into two into two, two into two into two into three into five.
five three one twenty शायद।
Okay, तो ये कितना हो गया हमारा एट, और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो आंसर कितना आया वन ट्वेंटी।
वन ट्वेंटी
तो यहाँ पे हमारे पास वन ट्वेंटी सेकेंड में मतलब सारी बेल्स रिपीट हो जाएंगी। तो आइए देखते हैं वन ट्वेंटी, तो हम काफ़ी दूर थे, देखो यहाँ तक वन ट्वेंटी तक ही आए थे, मतलब हमको बहुत बड़ा लिखना पड़ेगा।
हम्म।
तो इसकी टेबल में वन ट्वेंटी आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा।
आ तो जाएगा।
तो यहाँ पे वन ट्वेंटी मान लो कभी ना कभी आया, ये फोर्टी आ रहा है तो यहाँ पे भी वन ट्वेंटी आएगा, ये तो सिक्सटी आ ही चुका है तो इसमें भी कभी ना कभी वन ट्वेंटी आएगा।
सिक्सटी टू जब वन ट्वेंटी
हाँ तो सिक्सटी का टू जा मतलब लिखते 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 कभी ना कभी तो आएगा वन ट्वेंटी।
आ जाएगा।
यहाँ पे भी देखिए एट की टेबल में वन ट्वेंटी कभी ना कभी आएगा, यहाँ भी वन ट्वेंटी आ जाएगा, दो बार चलेंगे टेल वन हंड्रेड टेन और फिर कितना आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, और इसमें तो आ ही गया था, आ गया था ना, मतलब वन ट्वेंटी सेकेंड्स में ये सारी बेल एक बार साथ में बजेंगी।
बिल्कुल आएगा। रिंग रिंग करेंगे।
बजेंगी कि नहीं बजेंगी? यस, रिंग करेंगी। मतलब इनका जो पहली बार ट्रिंग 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 एक साथ कौन से सेकंड पे करेंगी? वन ट्वेंटी।
वन ट्वेंटी
अब लॉजिक लगाओ, वन ट्वेंटी के बाद अगला चक्कर ट्रिंग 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 कितने पे होगा?
टू फोर्टी
वेरी नाइस, टू फोर्टी। फिर अगला चक्कर कितने पे होगा?
मतलब डबल होता जाएगा।
थ्री सिक्सटी पे।
वन थ्री सिक्सटी पे थ्री सिक्सटी पे।
कितने पे होगा? थ्री सिक्सटी। तो आपसे पूछा जा रहा है कि एटीन हंड्रेड सेकेंड में कितने बार ये ट्रिंग ट्रिंग करेंगी, तो क्या निकालना पड़ेगा हमें कि एटीन हंड्रेड सेकेंड में टोटल कितने बार ट्रिंग ट्रिंग किया। कैसे करेंगे बताइए?
डबल करते जाओ जब तक एटीन
नहीं, इतनी मेहनत नहीं करेंगे हम। हम क्या करेंगे, हम एटीन हंड्रेड में डिवाइड कर देंगे किसका? वन ट्वेंटी का। कर देंगे कि नहीं करेंगे?
कर तो देंगे।
भाई वन ट्वेंटी में आप एक बार खड़खड़ाती हैं, तो एटीन हंड्रेड में हमें पता करता है कितने बार सब रिंग करेंगी, यही पूछा है ना।
हम्म, हाँ।
तो एलसीएम कितना आ गया? वन ट्वेंटी आ गया। एलसीएम कितना आ गया?
वन ट्वेंटी
मतलब कि तीन सबकी सब घंटियां कितने सेकंड में एक बार रिंग करती हैं?
वन ट्वेंटी
हाँ, वन ट्वेंटी सेकेंड में एक साथ रिंग करेंगी, है ना।
बिल्कुल।
तो अपने पास टोटल कितना दिया है? एटीन हंड्रेड। कितना है? एटीन हंड्रेड में कितने बार रिंग करेंगी?
एटीन हंड्रेड
Divide by one twenty, divide by zero से जीरो कैंसिल।
one twenty cancel
अब दो से कैंसिल कर दो आप, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन और जीरो आ गया, बोलिए सुनो।
हाँ। हाँ।
और सिक्स से तो पंद्रह बार जाते ही है, नाइनटीन, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी। तो आंसर की तीस मिनट में, कितने मिनट में?
तीस।
तीस मिनट में ये सभी घंटियां कितने बार एक साथ बजेंगी?
पंद्रह।
फिफ्टीन टाइम्स। कितने बार बजेंगी?
तीन।
फिफ्टीन टाइम्स। तो तीस मिनट में ये सभी घंटियां बच्चों फिफ्टीन टाइम्स एक साथ बजेंगी। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन भाई, हाँ ब-, मज़ा आ गया इस क्वेश्चन को करके, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था।
बहुत अच्छा क्वेश्चन था।
मतलब कि ये जो घंटियां हैं ये थर्टी मिनट्स में एक साथ जो हैं कितने बार बजेंगी? ये फिफ्टीन टाइम्स।
फिफ्टीन।
समझ गए ना? थर्टी मिनट्स बहुत बड़ा समय है बच्चों। अगर यही क्वेश्चन में मैं कह देता कि ये घंटियां, ये घंटियां जो हैं दो सौ चालीस मिनट में एक साथ कितने बार बजेंगी, तो आंसर आता दो बार।
हाँ।
क्यों?
इतनी कम।
क्योंकि पहली बार कितने मिनट में बजी?
हाँ वन ट्वेंटी इंटू टू।
सॉरी मिनट नहीं, सेकंड, सेकंड, हाँ, तो पहली बार कितने सेकंड में बजी थी? 120। तो अगली बार 120 फिर बजेंगी, तो 120 प्लस 120 मतलब दो बार, कितने बार?
हाँ वन वन ट्वेंटी इंटू टू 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 forty.
दो बार, 240 तो होता है, यस और नो, है ना।
हाँ
मतलब ये कितने बार एक बार बजेंगी, कितने बार एक साथ बजेंगी? दो बार।
दो बार टू फोर्टी सेकेंड्स में।
यस यस, तो ये एलसीएम पर बेस्ड क्वेश्चन था जो हम लोगों ने किया अभी। ये किस पर बेस्ड क्वेश्चन था?
ये हाँ एलसीएम पर।
एलसीएम पर। यस, तो देखिए हमने दो बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन कर लिए हैं। ये आपके क्लास थर्ड से लेके क्लास टेंथ तक आपको पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन। आओ भाई आ गया अगला क्वेश्चन फिर से। ट्रैफिक लाइट जल रही है, क्वेश्चन को ले चलते हैं और पढ़ेंगे क्या कह रहा है ये क्वेश्चन। चलो तुक्का मारते हैं देख करके, जरा सोचो मन में कि ट्रैफिक लाइट वाला क्वेश्चन किससे हो सकता है, एलसीएम से या HCF से?
अब तुक्का मार।
यस बिल्कुल तुक्का मारो भाई, सोचो जरा क्या हो सकता है ये क्वेश्चन किससे होगा, एलसीएम से या HCF से, सोचिए जरा। चलो कुछ नहीं बोल पा रहे हो, चलो कोई नहीं, मैं बताता हूँ।
कुछ नहीं बोल दूँ। बोलो एलसीएम।
चलो देखते हैं कि एलसीएम है कि HCF है। ओके, क्या कह रहा, the traffic light at three different road crossing changes every three minute, two minute and four minute respectively. The traffic light at three different road crossing at every three minute, two minute and four minute respectively, है ना। तो कह रहा है if they all change simultaneously at eight P M when will they again change simultaneously. देखो भाई क्या कह रहा है, हम्म ठीक है ना भाई, दो तीन डिफरेंट रोड हैं, समझ गए ना, तीन डिफरेंट रोड्स हैं, तीन डिफरेंट रोड है।
बहुत अच्छा है।
मान लो कि आपके पास में एक रोड ये गया है और इस तरफ मुंह करके एक ट्रैफिक लाइट लगी, एक ट्रैफिक लाइट ये लगी हुई है, लगी तीन होती है ना ऐसी, हाँ ये तीन लगी हुई है, एक रोड ये गया है, ठीक है ना, और तीन रोड्स हैं एक्चुअली, थ्री डिफरेंट रोड।
ए रोड है। हाँ बिल्कुल।
कितने रोड हैं? थ्री डिफरेंट रोड, एक डिफरेंट रोड ये गया हुआ है, ठीक है ना।
थ्री। हाँ ठीक है ठीक है।
लो अब भाई थ्री डी बनाना पड़ेगा क्योंकि मेरे को तीसरा रोड दिखाने के लिए सामने मैं कर रहा हूँ। चलो ये रोड आ गया, ये रोड आ गया, ये रोड आ गया, आप समझ रहे होंगे, समझ रहे हैं ना, तीन रोड आपके बने हुए इस तरीके से,
हाँ ऐसे और ऐसे।
हाँ यस। तो तीन रास्ते हैं आपके पास में, एक रास्ता ये जा रहा है, एक रास्ता ये जा रहा है और एक रास्ता ये जा रहा है सामने की तरफ, ये इधर, ये इधर और ये इधर, बिल्कुल सही, तीन रोड बने हुए हैं।
ये ऐसे।
अब देखो क्या कह रहा है, ये जो ट्रैफिक लाइट है हर तीन मिनट में बदलती है। कितने मिनट में बदलती है?
ये वाले साइड
ये वाली साइड की ट्रैफिक लाइट हर तीन मिनट में। ये वाले ट्रैफिक लाइट जो है हर टू मिनट में चेंज होती है।
टू मिनट फोर मिनट लास्ट वाली
और ये वाली जो ट्रैफिक लाइट है कितने में चेंज होती है?
फोर मिनट
फोर मिनट में। आपको बताना है कि अगर पहले बार आपने जब देखा था तो ये एट बजे, आठ बजे, आठ पी एम मतलब रात के आठ बजे जो है ये ट्रैफिक लाइट आपने देखी थी जिस समय ये तीनों बदली थी, है ना, तीनों बदली थी।
हम्म, बिल्कुल।
तो आपको बताना है कि आठ बजे के बाद ये कितने समय पे फिर से एक साथ बदलेंगी।
एक साथ।
हाँ, एक साथ बदलेंगी। तो चलिए देखिए मैं बताता हूँ आपको। तो मान लीजिए, जैसे कि मान लीजिए आपका सबसे पहले आठ था, एक, एक मिनट में, चलिए आठ था, बिल्कुल गलत समय है।
मेरा तुक्का है ट्वेल्व।
चलिए, तो आठ बजे आपकी ये ट्रैफिक लाइट बदली थी, ठीक है ना, आपकी ये ट्रैफिक लाइट एट बज के बदली थी, यस और नो, क्लियर हो गया ना।
लगे हम्म। हाँ।
मतलब ये आपने आठ बजे देखा था, यस और नो, तब आपने traffic light, first traffic light को देखा, सेकंड को भी देखा, तीसरे को भी देखा, ये तीनों एक साथ बदल चुकी थी, बदल नहीं थी?
यस। बदल चुकी थी।
ओके, आपने अपनी स्टॉप क्लॉक में टाइम सेट कर लिया। उस समय पहली ट्रैफिक लाइट के लिए टाइम कितना, जीरो, दूसरी ट्रैफिक लाइट के लिए भी टाइम कितना, जीरो। आपके हाथ में स्टॉप क्लॉक थी, आपने स्टॉप क्लॉक ऑन कर दी। तीसरी ट्रैफिक लाइट के लिए भी टाइम कितना, जीरो।
ज़ीरो।
चलो अब बदलना शुरू हुआ। अब पहली ट्रैफिक लाइट का कलर चेंज हुआ। पहली ट्रैफिक लाइट कितने टाइम में चेंज होती, थ्री में। तो चलो चेंज करते हैं, थ्री सेकंड के बाद बोलो थ्री हुआ, फिर कितने पे हुआ, सिक्स, फिर कितने पे होगी ये चेंज, नाइन पे, फिर कितने पे होगी ये चेंज, ट्वेल्व पे, फिर कितने पे होगी, फिफ्टीन पे।
हाँ। सिक्स। नाइन। ट्वेल्व।
चलो हम इतना आ चुके हैं, अब आगे बढ़ते हैं।
फिफ्टीन।
हाँ, पहली वाली को थ्री मिनट लगते, अगले वाले को कितने लगते हैं, दो, तो टू वन जा टू, फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, और लास्ट वाली को कितने लगते हैं, फोर मिनट्स, तो फोर वन जा फोर, एट, हाँ फोर।
दो। टू टू जा फोर टू थ्री जा सिक्स टू फोर जा टू फोर टू फाइव जा टेन टू सिक्स जा ट्वेल्व। हाँ। फोर वन जा फोर फोर टू जा एट फोर थ्री जा ट्वेल्व फोर फोर जा सिक्सटीन।
ध्यान से देखो भाई साहब, अगली वाली लाइट यहाँ पे ट्वेल्व आ रहा है, यहाँ पे भी ट्वेल्व आ रहा है, यहाँ पे भी ट्वेल्व आ रहा है, मतलब फिर से ट्वेल्व मिनट पे ये तीनों लाइटें चेंज होंगी, हाँ या ना।
हाँ। मैंने सही बताया था।
मतलब जिस समय उसने देखी थी उस समय कितना था, आठ बजे, यस और नो।
हाँ।
मतलब अगला जो टाइम जिस समय तीनों एक साथ चेंज होंगी वो क्या होगा, आठ बज करके बारह मिनट। क्या होगा, आठ बज करके बारह मिनट। तो युवराज कह रहा है कि अब मैंने भी तो सही बताया था, तो कि युवराज ने इसलिए गलत बताया, मैंने कहा क्योंकि उसने पूछा एट व्हाट टाइम, किस समय पर, when will दे, तो आंसर एट बज के ट्वेल्व मिनट।
अच्छा एट बज के twelve minute.
भाई आपने कहा था बारह मिनट, तो बारह मिनट बाद बोलो ना, तो बारह मिनट बाद क्या होगा, एट ट्वेल्व। अगला जो फिर से चेंज आएगा तीनों एक साथ का, बिल्कुल सही, तो अगला टाइम आएगा एट ट्वेंटी फोर, फिर अगला टाइम आएगा eight thirty Six, फिर अगला टाइम आएगा एट, बिल्कुल सही।
Twenty four minute. Thirty six. Eight forty eight.
इस तरीके से आपका टाइम, फिर एट सिक्सटी यानी कि नाइन, नाइन पी एम पे फिर से ये टाइम इनका गाड़ियों की एक साथ लाइट बदलेगी।
फिर एट सिक्सटी।
समझ में आ गया ना, तीनों तरफ की लाइट एक साथ फिर से बदली जाएंगी।
हम्म ठीक है ठीक है।
क्लियर हो गया ना। सो, दोस्तों ये सब चीज़ों का ध्यान रखा जाता है जब आप स्ट्रीट लाइट बनाते हो, तो ऐसा थोड़ा सा ध्यान रखा जाता है कि थोड़ा सा डिफरेंस रहे, है ना।
और ये देखा जाता है। तो ये क्वेश्चन बढ़िया था आपका, एच सी एल सी एम का क्वेश्चन इसमें इन्वॉल्व था।
मतलब बन गया मेरे से अच्छे से।
क्वेश्चन नंबर थर्ड, अगले में देखिए फिर से आ चुका है question, how often will five bells toll together in one hour if they start together and toll interval. अब कह रहा है कि एक घंटे में ये कितने बार बजेंगी एक साथ, जब ये बजने का इंडिविजुअल टाइम कितना है इनका, five six eight twelve and twenty second. तो बहुत ही सिंपल है, मैं कहूँगा सीधे सीधे सबका क्या ले लो, क्या निकाल लो, एलसीएम निकालना पड़ेगा, HCF नहीं निकालना पड़ेगा, एलसीएम है ना, क्योंकि रिपीटिंग प्रॉब्लम है।
एच सी एफ निकालो, ए एलसीएम निकालो,
तो पाँच यहाँ पे क्या है, छः है, यहाँ पे आठ है, यहाँ पे ट्वेल्व है और यहाँ पे ट्वेंटी है।
छः आठ बारह
सो यहाँ पे सबसे पहले मैं टू से भेजूंगा, पाँच को छोड़ दो, तीन बार, चार बार, छः बार, दस बार।
टू से पाँच छोड़ तीन चार बार, हाँ।
फिर दो से जाएगा यहाँ पर, पाँच को छोड़ दो, तीन को छोड़ दो, दो बार, तीन बार, पाँच बार।
टू से थ्री को छोड़ो, टू से थ्री से फाइव बार, टू से जाएगा one five three three five हो गया, थ्री से वन वन
फिर टू से जान दो एक बार और, तो कितना हो गया, वन हो गया, ये हो गया five हो गया, यहाँ थ्री हो गया, यहाँ पे थ्री हो गया, यहाँ पे फाइव हो गया। फिर थ्री से जान दो तो ये हो गया वन, ये भी वन, ये भी वन, फाइव और फाइव, और लास्ट किससे, फाइव से, तो वन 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 सब कुछ।
फाइव से five
चलो LCM निकाल लो, तो एलसीएम हम निकालते हैं तो two into two into two into three into five, तो एट थ्री जा एट ट्वेंटी फोर फाइव जब वन ट्वेंटी, बिल्कुल सही बात है, मतलब वन ट्वेंटी सेकेंड में एक बार ये रिंग करेंगी, यस और नो?
one twenty one twenty seconds, मतलब टू our.
हाँ, वन ट्वेंटी सेकेंड में एक बार रिंग करेंगी। अब कह रहा है how often will five bells toll together in one hour if they start together and toll in the interval of this second. देखो भाई साहब, वन आवर दिया है, वन आवर दिया है और वन ट्वेंटी सेकेंड में एक बार ये साथ में बज रही हैं, तो वन आवर ध्यान से समझो, वन आवर में कितने, वन आवर पहले एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, बोलो हाँ या ना, और हर मिनट में कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटी सेकंड, मतलब टोटल थर्टी सिक्स हंड्रेड second हो गए, हो गए ना, कितने सेकंड हो गए, thirty six hundred.
ओ मिनट, हाँ तीस मतलब one twenty Multiplied by sixty.
Oh my god, ये तो बहुत ही गलत बोल दी तुमने बात भाई। डिवाइड करोगे ना, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड में कितनी बार एक के लिए इतना समय लगता है, तो इतने समय में कितने बजेंगी बोलो, वन ट्वेंटी सेकेंड में एक बार बजी सबकी सब, तो अगर मैं बोल देता टू फोर्टी सेकेंड आपके पास में, तो कितने बार ये ड्रम बजती हैं, दो बार, क्योंकि वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी के दो चक्कर लग जाते हैं, टू फोर्टी।
हाँ। दो बार, टू फोर्टी
अगर मैं बोल देता थ्री सिक्सटी तो कितने बार बजती हैं, तीन बार, क्योंकि वन ट्वेंटी के कितने चक्कर, तीन चक्कर।
थ्री तीन
अब मेरे पास थ्री हंड्रेड सिक्स से थे, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड हैं, तो थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड में कितने चक्कर लगेंगे, डिवाइड बाई कितना, वन ट्वेंटी से, तभी तो पता चलेगा।
डिवाइड करना पड़ेगा, जीरो से जीरो कैंसिल,
जीरो से जीरो कैंसिल, और बारह से कितने बार, तीन बार, और तो थ्री आ गया और जीरो आ गया, आंसर कितने, थर्टी, मतलब थर्टी टाइम्स ये एक बार बजे, थर्टी टाइम्स बजेंगी।
थर्टी
कितने बार बजेंगी?
थर्टी हाँ बिल्कुल नहीं।
थर्टी टाइम्स। आ गया समझ में ना, कोई दिक्कत? तो थर्टी टाइम्स बजेंगी। क्लियर हो गया ना? बहुत ही प्यारे क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है।
मतलब इजी थोड़ा इजी।
हाँ, तो आपको इजी तो मैं नहीं कहूँगा भाई साहब बिल्कुल ही। तो आपको ये क्वेश्चंस जो पूरे हैं, ये क्वेश्चंस आपको पूरे पूरे करके आपको मेरे को दिखाने हैं बच्चों। आप लोग इन क्वेश्चंस को करिए, ये बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारे, बहुत ही शानदार क्वेश्चंस हैं। इनको करने में आपको बहुत मज़ा आने वाला है, ठीक है ना। और ये आपके बहुत बढ़िया बढ़िया कंसेप्ट बनाएंगे। चलिए तो अभी की क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। बड़ा मज़ा आया आप लोग के साथ मिल करके। आगे की क्लास को कंटिन्यू रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।